अबे हैट्रिक का चांस है यहां पर भुमरा के पास भाई शरयाम चीटिंग और रे भाई साहब इंडिया बैक इन दी गेम तो पे छे चाहिए तो आजम करने जा रहे हैं इंडिया बोलिंग 11 वसीज इंगलेंड बैटिंग 11 इन रियल गेज़ 24 यानि कि सारे 11 के 11 प्लेयर जो से कम रेटिंग इस गेम में उसको चुना है और वो भी सिर्फ ग्राउंडे शोट मार पाएगा और वो भी लास्ट में आएगा और इंगलेंड में हमें पांच बोलर रखने हैं तो मैंने सभी के सभी और राउंडर सूथ किये हैं तो ये रिवाई दोनों टिमों की स्कॉर् में और हम जो है 7K के बहुत जादा करीब है और 74 परसेंट बंते जो सब्सक्राइब ने कर रहें वीडियो देखकर वाई कर दो और इंग्लेट वैक्स में जो है टॉस जितके पहली बैटिंग ले ली है तो देखते हैं हमें वो कितना टार्गेट देने वाले हैं तो चलते ह हम सीधा वीडियो की तरफ तो यहां पर हमारी पहले बॉलिंग आ गई है तो बोलर्स की लाइन देखो तुम बोलर ही बोलर है जिसे मरजी बोलिंग करा लो और इस वीडियो का लाई के मोने वाला है भाई 300 लाइक्स का देखते हैं तुम लोग कर पाऊगे आने ही जस्परी बॉमरा एक स्रिफ लगाई है और पहली ही बॉल पर क्या आयाँ पे विकेट निकालते हुए जोस बॉल बैट्समन है थोड़ा से लपा गुमाते हैं वे यार चार रन बैंगलू का ग्राउंड चोटा ग्राउंड रही ओके बुमरेशवर कौमार को लेकर आया दूसरा ओव सीधा हाथ में यहाँ पर बोलर से लेवन डोमीनेट करते हुए अभी तक इंगलेंड्स की बैटिंग लाइनप को लिविंग्स्टन आये हैं अभी यहाँ पर कुलदीब भाई आ चुके हैं पेली बोल डालने अभी इस पैल की और अराम से सिंगल निकाला है उन्होंने बाहर की तरफ डाल के देखता हूँ और स्वीप लगा है अरे यार इस बाहर चार रहन पर टोल यह लिविंग्स्टन ने ठीक है वही प्लैन बाहर वाली गेदी रखूँगा कोई नहीं बाउंडरी सात्य अरे हाई वही रपीट है यह तो क्या हो गया इसको तो महमा शमी डालने वाले है चोथा ओवर आरे पावर प्ले खुल गया मैंने फिल्ड निकाल दे विल्जेक्स इस बोल पे ना बेटे जी जान छे लगा दिया है और खोल दिये फिल्ड ही मारके दिखा जोह रहे है अकर दम है तो वैसे तो कुई भी मार लेंगा गलती से हो जाता है और मेरा बूर न विल्जेक्स अब वार के लिए चाहँ ऐसे तो आचम ऑन शराज बाई अब यार 46 रन बन गे है बहुत ज़्यादा है 46 रन उनके पास आला की अभी शेप आउट करके लिविंस्टन ने भी छे लगा दिया ठीक है टॉक स्पिन डालके देखता हूं उस बर मैंगा ओवर रही तेरा रनों का एक और चोका है क्या यह बिल्कुल तो आएं है अर्शदी अर्शदीब लेपाएंगे उनके बेली ही बूल पर क्या विकट है यह विल्कुल अर्शदीब आयो और हैरी ब्रूट को का आप बाहर जाओ बाहर ग्राउंड के मोहिनली आए हैं ओगे मोहिनली आज गया है मोहिनली एक ना स्लोर वन डालके देखता हूं औरे हैरी ब्रूक नहीं थमरा वो स्वरी लिविंग स्टन नहीं थमरा इंस्विंग बाहर की तरफ अबे यह क्या है बाई ग्यारा रन इस सोवर में भी आगे हैं 69 पर 4 है ड्राइव है यह अभी यह भी चूका है मुकेश कुमार आए है नए बोलर देखते हैं मुकेश भाई क्या अगर पाएंगे पेली बॉल सामने मोहिनली है अरे पेली बॉल पे मुकेश कुमार ने चारन खा लिया तो पेली इसको न थोड़ी से शोट पिछ रखते हैं नाइस नाइस शोट अरे गैप में अरे भाई यहां पर कैसे गैप मिल गया लास्ट ओवर जस्प्रित भूमरा डालने आए हैं देखते हैं भूमरा भाई क्या आगर पाएंगे लास्ट ओवर है यह पेली बॉल वहां पे चाहिए बस यहां से ना ओकैसे पो मिल गई एक हाथ से यहां पर जस्प्रित भूमरा यहां पर अपर टीम को इंपॉर्टेंट विकर्ट दिलाते हुए चलो लास्ट की तीन बोले कम से कम दसरन रोड़कने चाहिए अभी यहां पर एक और विकेट यह यह अभी है ट्रिक का चैन्स है यहां पर भूमरा के पास क्रिस वोक्स भी एक ओल राउंडर है इस टीम में देखते हैं क्या विकेट आईगी यहां पर अभी चूगा मार दिया यार क्रिस वोक्स में हद है चलो भाई लास्ट बोल है यह 18 रंदी है भूमरा ने तीन विकेट्स है और यहां पर ल ओ एज लगा है औरे ओ भाई एज का चोगा मिला है हूं है लेट्स गू यह बूमरा की भी रेटिंग थोड़ी सी ज़्यादा है बिल्कूल एक ओर बाउंडरी है यहां पर लेट्स गू बूमरा बूमरा को यही सोच के खेलना पड़ेगा कि वो जस्प्रिद शर्मा है कर सक यह भी चार रनों के लिए जाएगी जस्प्रिज शर्मा यहां पर बढ़िया काव करते हुए पेले ओवर में हमने बटो रहे हैं 12 रन मोहमद जैसवल आचुके हैं नाई बैट्स में धीकते हैं मोहमद जैसवल क्या करेंगे बढ़िया करना पड़ेगा कुछ बढ़िया बिल मैं नहीं मान रहा है यार ये दो किसी आउट किया ये दो किसा उड़ किया है बमरा को मोहमद कोली आयेagar यह वडिया बढ़िया वेदिक्टाक कर लेते हैं भै devDamन ही भॉल मोहमद बाहिपोली ने ग्राउंड के भाहर आरी है चोके के लिए यहिए अब गॉली ने ग्रांड क कि खीक। कर दिया हमने इनको क्या कैते है इंग लैंड वालो को ये भी बी पीछे लग सक ता यह भी भाइ बिल्कुल बैक टू बैक बाउंडरी से एक और चोका रुकने तो नहीं वाला मैं क्योंकि बहुत अभी बैटिंग पड़ी है और कुछ इस तरीके से मुहमद शमी ने च्छी लगा दिया इस वाली बोल भी मैं अरे बारो बारो शमी भाई ये भी फुल्टर जे दिया उसने पिछली बार अर्ली पर चोके मिल रहे हैं अब बाउंट ओर है बंदा कुल्दीप यादव आए हैं के कुल्दीप यादव पेली गेंद और रे पेली गेंद योरकर पेली गेंद पे बोल्ड माल दिया वे एक बाउंटरी और आगई है ये केचे है और भाई चे रन है अश्विन का बहुत ही सुंदर शोट जहां पर gap है मैं वही पर मारना चाहूंगा पीछे मारो पीछे मारो बहुत gap है और मिल जाएगा चोका मिल जाएगा बिलकुल मिलेगा इंच घार बहुत ऐसे किल शोड़ा है किल इसे टोड़ा आराम से खेलते हैं यह कॉनेक्शन अदिया कोड़ से का को कोडिक बना चागा है इंचार रान helps सि security guidance आपकी ब्रफटहumuz श्कली होजाना है ऑजबा से ड़ाकूर भाईल्फिस यह गल्रेक्ण international with कैसे मेर को रीपले दिखाओ बाई कैसे दू मिनट रुकाओ इंसाइड अभे दिखाया धंक से दिखाया इनिवा चीटिंग कर लो तुम मुकेश भाई मुकेश भाई अगर आपने यहां से जिता दिया तो बहुत बढ़िया होगा पेली बोल पर चोका भी मार दिया है बहुत सही मुकेश 79 पर 5 है बहुत अब भी काम हो सकता है बिल या कुछ नहीं बता सकते हैं आपको हम डिस्प्रेशन में भी हैं रवी बिशनोई आगया है चलो बाई बिशनोई भाई करदो कुछ कमाल करदो मैं कह रहा हूं बिल्कुल विष्णोई बहुत बढ़ी हैya बैट्समैन है एक और चोका कवन अश्विन भाई विल जैक्स, ओके विल जैक्स आया है, बोलिंग कराने, ऐके अब मायरे मतलब काया ना है पएली ही बोल पे अश्विन ने भी चार रनब टोल लिये है मारो बिश्णोई भाई मारो बिश्णोई भाई मारो बिल्कुल हवा में चोका जाएगा लेस्ट गू चाहर रहे ये कोई फिल्डर ही नहीं था वहाँ पर मार दो बिश्णोई भाई दस बोलो पे 17 रंड मार दो ये भी गैप में गेंद गई है और ये भी एक और चोका है भाई को भी मारने पड़ेंगे यह थोड़ी सी तेज गेंद है अरे नहीं कैसे भाई पीनी लाइन के ऊपर था यार मेरे टाइम मेटर कैसे आउट कर रहे हो बताओ हद है आये देख मला आगा अवे यार जे शर्मा आ गया है गलती से स्ट्राइक पर तो लास्ट ओवर है ये जैसे बाउंडरी मारनी है ना और पेली बोल लग गई भाई तेरा रण चाहिए बाउंडरी से लगाने पड़ेंगे मेरे को सिर्फ बाउंडरी से कम ओन सिर्फ बाउंडरी लगानी है मैंने लॉफ्टट नहीं मार पाऊंगा पेली आपर गया है अश्विन आगे है कम ओन ओके बाहर ये बाहर गें दैपाहर गेंदा बिलकुल ओ नहीं गई औरी दो जो लो दो लो दो लौ लो भाई दो रहन तो चाहिए कमसे कम दो पे छे चाहिए चाहिए कम ओन चुआ अनना दों लो पर चे अभै यार ये कैसे लगेगा इंश in आख ये बंद बाई आंके इंग्लेंड बैट्समेन यहां पर जीट चुके हैं यह वाला मैच और इंडियन बोलर्स यह मैच हार चुके हैं लेकिन नेक्स आइडिया क्या होना चाहिए नीचे कॉमेट में लिखो और मिलता आपको जल्द ही नेक्स ऐसी मज़ेदार वीडियो में तब तक के लिए गुड बाइ